मुझे कोई पूछे कि किसी भी परिवार की सबसे बड़ी ताकत क्या होती है, किसी भी परिवार की सबसे बड़ी अमीरी क्या होती है, किसी भी परिवार की सबसे बड़ी समृद्धि और संपन्नता क्या होती है, तो उस घर की आलीशान कोठी और आलीशान बंगले और घर के बाहर खड़ी हुई चार रॉयल्स कारें या फिर घर की महिलाओं के शरीर में पहने हुए महंगे आभूषण उस परिवार की ताकत नहीं होती। अगर किसी भी परिवार की सबसे बड़ी ताकत होती है तो वो होती है उसके घर में रहने वाले अच्छे संस्कार। कौन सी? बोल लो मुंह से, अच्छे संस्कार। एक बार मुंह से बोलो तो संस्कार। क्या संस्कार? एक बात तो अपने दिल में घर कर लेते हैं, बाद में लाइए कार, उससे पहले लाइए संस्कार। बच्चों को बाद में दीजिए कार, पहले दीजिए, पहले दीजिए संस्कार। और संस्कारों की इसलिए आदमी के लिए जरूरत होती है क्योंकि संस्कार ही होते हैं जो व्यक्ति का शुद्धिकरण करते हैं। जैसे हम मंदिर में जाते हैं तो नहा धोकर अपने आप को शुद्ध करके मंदिर में जाना पसंद करते हैं। मैं कहता हूं व्यक्ति परिवार में रहे, व्यक्ति व्यापार में रहे, व्यक्ति राजनीति में रहे या व्यक्ति समाज में रहे, लेकिन एक चीज की हर व्यक्ति के लिए आवश्यकता है और वो है संस्कारों का शुद्धिकरण। व्यक्ति का शुद्धिकरण तभी होता है जब व्यक्ति संस्कारों के साथ अपने जीवन को जिया करता है। संस्कार ये वो दौलत होती है इंसान के साथ जो जन्म से लेके मरण तक इंसान के जीवन में पल पल जो साथ निभाया करती है। अपनी बात की शुरुआत करूं इससे पहले मैं ये बता देना चाहता हूं कि किसी भी परिवार के लिए संस्कारों की कीमत क्या होती है। हमारे देश के महान उद्योगपति घनश्याम दास जी बिड़ला ने अपने शरीर को छोड़ने से पहले अपने प्यारे पुत्र बसंत के नाम एक पत्र लिखा था। बी के बिड़ला के नाम एक पत्र लिखा था और मैं उसी पत्र का उल्लेख करते हुए आज के सत्संग और प्रवचन का श्री गणेश करता हूं। और तब बी के बिड़ला के नाम लिखे हुए पत्र में देश के महान उद्योगपति सम्माननीय सेठ श्री घनश्याम दास जी बिड़ला ने न केवल अपने पुत्र के नाम विश्व में जो जो खास चिट्ठियां लिखी गई है जो पूरी दुनिया के लिए आदर्श बन गई, घनश्याम दास बिड़ला का भी वही पत्र था। और वो अपने प्यारे पुत्र के नाम चिट्ठी लिखते हैं और वो लिखते हैं कि मेरे प्यारे बेटे, हमने ये जो धन कमाया है बहुत नैतिकता, ईमानदारी और निष्ठा से कमाया है। बेटा, हमने कभी इसका मालिक बनने की कोशिश नहीं की, हम इसके ट्रस्टी बनकर रहे। और बेटा जीवन भर याद रखना, पता नहीं मैं दुनिया से कब चला जाऊं, पर जाने से पहले अपने कुल और वंश का गौरव बरकरार रखने के लिए मैं तुम्हें जीवन की कुछ सीख देकर जाना चाहता हूं। और तब घनश्याम दास जी बिड़ला ने लिखा था कि बेटा, हम जीवन भर इसके ट्रस्टी रहे, कभी मालिक बनने की कोशिश नहीं की। बेटा याद रखना, ट्रस्टी धन का उपयोग करता है और मालिक बनता है तो आदमी उपभोग करता है। बेटा हम छोड़ के जो हम धन जाएंगे तुम उसका उपयोग करना। इतना ही नहीं, किसे कहते हैं अपने भविष्य के लिए महान विरासत लिखकर जाना। और कोई भी व्यक्ति अपने कुल और वंश में धन को पसंद नहीं करता। एक देश का सबसे बड़ा अमीर व्यक्ति अपने बेटे के नाम लिखकर जाता है और जिसमें साफ-साफ झलक रहा है कि किसी भी वंश और परिवार के लिए धन की कीमत नहीं होती, रंग की कीमत नहीं होती, कुल की कीमत नहीं होती, परंपरा की कीमत नहीं होती, इससे भी बढ़कर कीमत क्या हो सकती है। तब वो अपने प्यारे पुत्र बसंत के नाम लिखकर जाते हैं कि मेरे प्यारे बेटे, इतना जरूर ध्यान रखना, ये जो हम धन छोड़कर जा रहे हैं इसका हमेशा अच्छे कार्यों में उपयोग करना, पवित्र कार्यों में उपयोग करना। और जिस दिन तुम्हें लगे कि हमारे वंश और कुल में ऐसी संतानें पैदा हो गई है जो हमारे धन का गलत उपयोग करने लग जाए, तो बेटा मेरे धन को कुएं में डालकर नष्ट कर देना, गरीबों में बांटकर खत्म कर देना, जो चाहे सो कर देना, पर गलत संस्कार वाले बच्चों के हाथ में हमारे धन को कभी मत सौंपना, क्योंकि अगर तुमने ऐसा कर दिया तो हमारा वंश और कुल कलंकित हो जाएगा। मैं समझता हूं इतने मात्र से हर किसी व्यक्ति को ये, ये एहसास हो गया है कि जिंदगी में अच्छे संस्कारों की जरूरत क्यों होती है। हमारी सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है, हम हमेशा अच्छे संस्कार देना चाहते हैं। क्या चाहते हैं? बच्चों में अच्छे संस्कार दो, यही बोलते हैं ना। मेरे भाई, संस्कार देने की चीज नहीं है, संस्कार तो जीने की चीज है। बच्चे तो हमारे यूं समझे कि आईने की तरह है, हम जैसे होते हैं आईना हमें वैसा ही दिखाता है। क्या गजब हो गया, धूल तो चेहरे पर थी, हम जिंदगी भर आईना साफ करते रह गए। आईने में हमारा चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा है, ये सोचकर हम आईने को साफ करते रह गए और धूल चेहरे पर थी। संस्कार कभी भी देने की चीज नहीं होती है, संस्कार जीने की चीज होती है। बच्चे वे नहीं सीखते जो आप मुंह से बोलकर सिखाते हैं, बच्चे वे सीखते हैं जो आप जीवन में करके दिखाते हैं, क्योंकि बच्चों के पास मूवी कैमरा है। क्या है? आप देख रहे हैं मेरे सामने एक वीडियो कैमरा लगा हुआ है। आपको पता है ये कैमरा क्या काम कर रहा है? ये जो मेरे सामने वीडियो कैमरा लगा हुआ है ये क्या कर रहा है पता है? मैं जैसी भाव भंगिमा कर रहा हूं ये सब उसे पकड़ रहा है। और छोटे बच्चे मूवी कैमरे की तरह होते हैं, वो आप जो जो करते हैं वो हर चीज पकड़ते रहते हैं। याद करो जब बच्चा आपका साल भर का था और आप बच्चे के सामने जाकर यूं यूं करते थे। अब बताओ पंद्रह बार उसके सामने करोगे तो बच्चा क्या करेगा वापस? बुद्धि लगाओ, बुद्धि लगाओ, बुद्धि लगाओ, क्या करेगा? हूबहू वही दोहराएगा। क्या समझ में आई? साल भर का बच्चा भी हम जो कृत्य करते हैं उस हर कृत्य को दोहराता है। इसलिए मैं आज ये नहीं बता रहा हूं कि बच्चों को संस्कारित कैसे करें। हम तो बात यहां से शुरू करते हैं, अपने आप को संस्कारित कैसे करें, क्योंकि जिस व्यक्ति के घर के बड़े लोग संस्कारशील हुआ करते हैं, जहां पर बड़े लोग घर में झूठ नहीं बोला करते हैं, ईमानदारी से जिया करते हैं, शीलवान और प्रज्ञावान बनकर रहा करते हैं, जहां पर लोग नैतिकता और जीवन मूल्यों का पालन किया करते हैं, वहां के बच्चे भी अपना आप वैसा ही जीवन जीने के लिए तैयार हो जाते हैं। हमारी अपेक्षा ये रहती है, मैं अपने पति से भले ही झूठ बोलूं पर मेरा बच्चा मुझसे झूठ ना बोले। हमारी अपेक्षा रहती है मैं अपनी पत्नी के भले ही झूठ बोलूं पर मेरा बच्चा मेरे सामने झूठ ना बोले। मेरे भाई जरा एक बात बताओ, हम तो मनमानी गलत जिंदगी जीते रहें और अपने बच्चों से यह अपेक्षा पालते रहें कि वे एक सही और नैतिक जीवन जिए, यह संभव नहीं है। बालक तो कच्ची मिट्टी की तरह है और आप लोग कुम्हार की तरह है। मुझे एक बात बताओ, मिट्टी का मंगल कलश बनना, मिट्टी का सुराही बनना, मिट्टी का चिलम बनना, यह मिट्टी के हाथ में है कि कुम्हार के हाथ में है? एक बात बताओ। अच्छा, आप समझते हैं मंगल कलश क्या होता है? मिट्टी का मंगल कलश, जब घर में कोई मंगल कार्य होता है, कोई शुभ वेला होती है, संतों का आगमन होता है, मंदिर की प्रतिष्ठा होती है, गृह प्रवेश होता है, तो हम लोग क्या करते हैं? सिर पर मंगल कलश रखते हैं। अब जरा याद करो, चिलम क्या होती है? किसी को मालूम है? अच्छा, आप में से किसी को पता है सुराही क्या होती है? किसको पता है सुराही? हाँ बोलिए प्रभु जी। हाँ, ठंडा पानी, ऊपर में लंबा लंबा गर्दन टाइप का होता था। जब ट्रेन में बचपन में आप लोग यात्रा किया करते थे तो ऊपर पर ठंडी ठंडी गीली गीली कपड़ा या बोरी बांध करके और सुराही को साथ ले जाया करते थे। मेरे भाई, मिट्टी से दो चीज बनती है, एक है सुराही जो हमारे गले में ठंडक देती है, और मिट्टी से ही बनती है चीलम जो हमारे शरीर को बीमारियां देती है। मुझे केवल इतना सा बताओ, क्या चीलम बनना और क्या मंगल कलश बनना और क्या सुराही बनना, ये मिट्टी के हाथ में था कि कुम्हार के हाथ में था? बस इसलिए बच्चों में रहने वाले किसी भी दोष का दोष, गलती का दोष, गलत संस्कारों का दोष बच्चों को देने के बजाय उस कुम्हार को दीजिए। अब जरा आप ही चिंतन कीजिए, आपके घर के कुम्हार कौन? बुद्धि लगाइए, बुद्धि लगाइए, आपके घर का कुम्हार कौन? पड़ोसी कौन? आपके घर का कुम्हार कौन? आप खुद आपके घर के कुम्हार हैं और तय आपको करना होता है। आप अपने बच्चे के इस मिट्टी को मंगल कलश देते हैं या चीलम बनाते हैं या सुराही बनाते हैं, तय आपको करना होता है। इसलिए कहो मत, करो। मन भर कहने का जो प्रभाव पड़ता है, कण भर करने का उससे कहीं ज्यादा प्रभाव पड़ता है। आपको पता है, हम शहरों में जाते हैं, बड़े-बड़े सत्संग होते हैं, लोगों के जीवन का परिवर्तन होता है, लोग जीने की कला सीखते हैं, लोगों की सोच पॉजिटिव बनती है, लोगों के स्वभाव सॉफ्ट बन जाते हैं, लोगों की वाणी मीठी बन जाती है, लोग संस्कारशील हो जाते हैं, लोग अपने जीवन से बुरी आदतों का परित्याग कर देते हैं। कभी आपने सोचा कि यह सब क्यों हो जाता है? अरे किसी भी व्यक्ति के जीवन का परिवर्तन इसलिए हो जाता है क्योंकि हम वही बोलते हैं जो हम जीवन में जीते हैं।
अगर हम कहते हैं कि माता पिता की सेवा करो तो हम इस दावे के साथ कहते हैं क्योंकि हमने खुद ने करने का सौभाग्य प्राप्त किया था। अरे मेरे भाई, अगर हमने जीवन में माता पिता की सेवा नहीं की होती तो हमारे माँ के प्रवचन दुनिया में लोकप्रिय न हो पाते। वाणी का लालित्य एक दिन टिकता है, दो दिन टिकता है। इस पंडाल में न तो लड्डू मिल रहे हैं, न सिक्के मिल रहे हैं, न नारियल मिल रहे हैं, न गौतम प्रसादियां हो रही हैं, न कोई प्रभावना हो रही है, पर पचपन दिन तक पंडाल भरा रहेगा। किसके बलबूते? क्योंकि यहां पर लोगों को जीने की कला मिल रही है। और वो इसलिए लोग जीने की कला पा रहे हैं क्योंकि हम वही बोल रहे हैं जो हम जीवन में जी रहे हैं।